नमस्कार, आपके साथ मैं हूं Sweta Tripathi और आज मेरे साथ खास मेहमान मौजूद हैं जो Motivational speaker हैं और साथ ही साथ स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड बातें भी करते हैं। और आज हम समझेंगे इन्हीं बातों की ज़रूरत समाज को है क्यों। Anubhav Jain हमारे साथ इस वक्त खुद जुड़ चुके हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका अनुभव जी। अनुभव जी, जैसा आपका नाम है अनुभव, हर किसी का ज़िंदगी में अलग अलग अनुभव होता है, किसी का कड़ू अनुभव होता है, किसी का बड़ा अच्छा अनुभव होता है। लेकिन मैं ये जानना चाहती हूँ कि जब हम बात करते हैं motivation की, पहले ज़माने में तो ऐसी कोई ज़रूरत नहीं पड़ती थी, आज अचानक से इन सब चीज़ों की ज़रूरत क्यों है?
मुझे लगता है कि ज़रूरत आज भी नहीं है motivation की। हमें एक इंसान चाहिए जो हमारे घर में हो, हमारा भाई हो, बहन हो, माता हो, पिता हो, जो हमें सिर्फ ये बता दे कि तू कर सकता है, ये कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं है। या कोई इंसान किसी परिस्थिति में फंसा हुआ है, आजकल बहुत स्ट्रेस लेवल्स हाई हो गए हैं, किसी को लोन का स्ट्रेस है, किसी को रिलेशनशिप का स्ट्रेस है, कोई किसी तरीके से परेशान है, कोई कंफ्यूज्ड है, तो उन्हें एक इंसान ये चाहिए जो उन्हें बता दे कि आप ये कर सकते हो, आपको छोटे-छोटे स्टेप्स लेकर आगे बढ़ना है, अपने आप पर विश्वास रखो, आपकी life, आपका जीवन इस परिस्थिति से ऊपर है। सिर्फ एक इंसान चाहिए जो ये बात समझा दे, और एक इंसान वो आज हमारे जीवन में नहीं है। मैं कभी भी मोटिवेशनल स्पीकिंग को सपोर्ट नहीं करता, लेकिन क्या हमारे घर में एक इंसान ऐसा है? हम सबको खुद से पूछना चाहिए, क्या मैं ऐसा इंसान हूं कि मेरा भाई, मेरी बहन, मेरा कोई अपना आता है मेरे पास परेशान होकर मैं उसको समय दे रहा हूं, या चिड़चिड़ा होकर से कह रहा हूं बाद में आई हो यार, तू तो परेशान ही रहता है, तू तो डिप्रेस्ड ही रहता है। अगर आज एक दूसरे का साथ लोग निभा रहे होते, अपनापन जता रहे होते, तो बहुत सारे केसेस डिप्रेशन के, सुसाइड के नहीं होते। एक इंसान अंदर ही अंदर घुटता रहता है और क्या करते हैं घर वाले या आसपास के लोग, ब्लेम करते हैं, तेरी गलती है, तू कमजोर पड़ रहा है, तुझसे नहीं हो पाएगा। माँ बाप बच्चों को बाहर वालों के सामने कह रहे हैं कि इसके बस की कुछ नहीं है, बजाय ये कहने के कि ये सब कुछ कर सकता है। तो जब एक इंसान अपने ऊपर से विश्वास खो देता है, उसको एक इंसान, एक भाई चाहिए जो उसे ये बोल दे तू सब कुछ कर लेगा, तेरा जीवन बहुत बड़ा है, ये कहानी बहुत बड़ी है, सिर्फ एक छोटी सी परिस्थिति में फंसा है, फैसला ले, एक एक कदम करके आगे बढ़। सिर्फ इसलिए हमें जरूरत है किसी को मोटिवेट।
भाई बनने की कोशिश आप कर रहे हैं अनुभव जी?
मैं वो भाई हूं, मैं वो भाई हूं, मेरे जीवन का मकसद यही है।
हम्म, लेकिन जीवन का मकसद बना कैसे है?
मैं समझता हूं कि ईश्वर मुझे अलग-अलग परिस्थितियों से, सर्कमस्टांसेस से निकाल कर यहां तक लेकर आए। मैंने life में बहुत अलग-अलग चीजें करी हैं, मैंने कॉर्पोरेट में भी काम किया है, बिजनेस भी करा है, बहुत सारी चीजें करी हैं और बहुत कुछ देखा भी है। मैंने अपनी life में बैंक्रप्सी देखी है, सब कुछ खत्म होते हुए देखा है, सब कुछ बना हुआ उजड़ते हुए देखा है।
दुख, स्ट्रेस, तनाव, डिप्रेशन, बिस्तर पे लेट जाना, ना उठ पाना, ना उठने की ताकत होना, ये बचपन से देखता आया हूं और सीखा है कि लड़ना है। हर परिस्थिति के ऊपर तुझे लड़ना है, तुझे आगे बढ़ना है, तुझे जीतना है और तू जीत सकता है। और हर परिस्थिति के पार मैं आगे यहां पर इसलिए जिंदा खड़ा हूं, वरना आज मैं यहां जिंदा भी नहीं खड़ा होता। मैं दो महीने बिस्तर पर भी पड़ा रहा हूं, जब ये भी नहीं पता था कौन सी बीमारी होगी, बच भी पाऊंगा नहीं पाऊंगा। तो उन चीजों को देखकर आगे बढ़ा हूं। और मेरे बहुत से भाई बहन इस दुनिया में हैं जिनको सिर्फ कुछ एक पुश चाहिए, एक बात चाहिए, एक भाई का साथ चाहिए और वो उससे आगे बढ़ जाते हैं। और मैंने लोगों को आगे बढ़ते देखा। आज मैं सालों से लोगों से बात कर रहा हूं, सुसाइडल लोगों से बात कर रहा हूं, डिप्रेस लोगों से बात कर रहा हूं, अटके हुए लोगों से बात कर रहा हूं, और आज मैं इतना खुश हूं। बहुत से लोग मेरे पास आते हैं, भैया अब मैं जीवन में खुश हूं, भैया मैं उस दिन जान देना चाहती थी, आज मैं खुश हूं, आज मेरा करियर सेट है, आज मैं आगे बढ़ चुकी हूं, भैया मैं बर्बाद हो गया तब मैं आगे बढ़ गया हूं।
अनुभव जी, आप ये कह रहे हैं कि ये जो भी कहानी है वो आपकी अपनी कहानी है। आप जो भी बात करते हैं कि बढ़ो, हिम्मत करो, खत्म नहीं हुए हो, जीत जाओगे, आप खुद जीते हैं। लेकिन लोगों को ये विश्वास कैसे, जब एक आदमी निराशा में चला जाता है उसको उस डायरेक्शन में मोड़ना कि नहीं सब ठीक हो जाएगा, ये कितना एक तरह से कहें चैलेंजिंग होता है।
चैलेंजिंग है, बट हमें इमोशनल होना पड़ेगा, हमें उस इंसान को समझना पड़ेगा, सुपरफिशियल तरीके से ऊपरी तौर पर नहीं समझाना। पहले आप एक इंसान की सुनो, सबसे जरूरी है एक फंसे हुए इंसान की सुनना, उसके दिल की बात को दस बार सुनना कि वो क्या कहना चाह रहा है, वो क्यों फंसा हुआ है। ये मत कहो कुछ भी नहीं हुआ, ये बोलो बहुत कुछ हुआ है तेरे साथ, मैं समझता हूं इस चीज को। और क्योंकि मैंने ज्यादातर फेसेस खुद देखे हैं life में, तो मैं समझता हूं कि उस इंसान को पहले सुनना जरूरी है, एक्नॉलेज करना जरूरी है कि जो तेरे साथ हुआ है बहुत बुरा हुआ है, गलत हुआ है, पर हम इस जीवन के आगे घुटने नहीं टेकेंगे। हर समय बीत जाता है, ये समय भी बीतेगा। उसको ये विश्वास दिलाना होता है, सुनना होता है, फिर समझाना होता है कि तेरा जीवन सत्तर अस्सी साल की एक कहानी है, एक परिस्थिति नहीं है, दो दिन की, चार दिन की, एक महीने की, दो महीने की, उससे बहुत ऊपर है। आज इस परिस्थिति में तू फंसा है, इससे पहले भी तो जी रहा था, कभी कुछ मुस्कुराया था, कभी खुश भी तो था, और इस परिस्थिति के बाद भी तू एक दिन खुश होगा, तू मुस्कुराएगा, तू आगे बढ़ेगा, ये सत्य है। उसको इस सत्य का आभास कराना है, उस परिस्थिति से निकालना है जिसके आगे उसको जीवन नजर नहीं आ रहा। सबसे बुरा एक इंसान के साथ क्या होता है, जब हम फंस जाते हैं, हमारे साथ बुरा होता है, हमें लगता है कि इस परिस्थिति के आप बाहर जीवन नहीं है। किसी को प्यार में धोखा मिल गया, उसको लगता है इंसान छोड़ गया, मेरा जीवन खत्म। किसी पे लोन का बर्डन हो जाता है, बहुत ज्यादा लोन हो जाते हैं, नहीं संभाल पा रहा, बैंक वाले आ रहे हैं, लोग परेशान कर रहे हैं, उसको लगता है कि अब मेरा जीवन बदल ही नहीं सकता, मैं खत्म। उसको ये बताना है भाई तेरा जीवन खत्म नहीं हुआ है, ये एक परिस्थिति आई है, बीत ही जाएगी। पांच साल बाद क्या तू इसी परिस्थिति में फंसा होगा, कोई ना कोई रास्ता निकाल चुका होगा।
लेकिन ये कॉन्फिडेंस कैसे लाया जाए? देखिए अनुभव जी, आप जो बातें कर रहे हैं ना, जब किसी आदमी की जिंदगी में परेशानी आती है, जब वो ये देखता है कि अब ना आगे रास्ता है ना पीछे रास्ता है, तब वो ना किसी की बात नहीं सुनना चाहता है। उस वक्त आप उसको कैसे, क्योंकि आप कह रहे हैं आप भाई बनने की कोशिश करते हैं जब लोग मुश्किलों में होते हैं, आप उसको ये विश्वास कैसे दिलाते हैं कि नहीं ये तुम विश्वास करो आगे का भविष्य अच्छा होगा? ये विश्वास जताते दिलाते कैसे, वो तरीका क्या होता है?
सबसे पहले मैं बार बार ये कहता हूं, एक इंसान को सुनो, वो कैसा महसूस कर रहा है, उसकी पूरी बात सुनो, उसकी इमोशन सुनो, वो खुद बोलेगा, वो अपना जवाब खुद देगा कि मैं किस इंसान के धोखे की वजह से जीवन में फंस गया हूं, मुझे कुछ नजर नहीं आ रहा। तो मैं बोलता हूं कि इस इंसान से पहले कोई इंसान था तेरे जीवन में? माता पिता थे, इसके बाद कोई इंसान होगा? हर इंसान के जीवन में हम मुख्य किरदार हैं, बाकी सब आने जाने। हर सीन बदलेगा, लोग बदलेंगे, मुख्य किरदार तू ही रहेगा। तो ये इंसान चला गया, तू आज टूटा हुआ है, ये इस कहानी का एक पन्ना है, तू टूटा हुआ है, तू बहुत परेशान है, तेरी जगह मैं होता मैं भी ऐसे ही परेशान होता, मैं भी टूटा हुआ होता। लेकिन इसके आगे जीवन है, धीरे धीरे शुरुआत करनी है, उस गम को भुलाना है। चोट लगती है हमें तो क्या हम मर जाते हैं? हम उस चोट को हील करते हैं, दर्द सहते हैं, वो दर्द देती है, महीनों दर्द देगी, फिर धीरे धीरे सिर्फ एक स्कार रह जाएगा, एक निशान रह जाएगा और हम आगे बढ़ चुके होंगे। इसी तरह इस समय को बिताना है, बुरा समय है, कर्मवश आया है, जैसे भी आया है आना था। जीवन में अच्छाइयां हैं तो बुराई भी आएंगी, ये लिखा था। कई बार बुराइयां हमारी पर्सनैलिटी को शेप देने आती हैं, मैच्योर बनाने आती हैं। जब जब एक इंसान एक इंसान से धोखा खाएगा तभी वो आगे जाके एक सही इंसान को चुनेगा। ये चीजें हमें उसको समझानी होती है, प्लस उसके जीवन को एक आध्यात्मिक मोड़ देना होता है।
आध्यात्म से तो लोग दूर होते चले जा रहे हैं।
यही तो सबसे बड़ा कारण है हमारे डिप्रेशन का, हमारे दुख का। अगर हम थोड़ा सा अध्यात्म से जुड़ेंगे तो इस दो कौड़ी की दुनिया से दूर होंगे। ये दुनिया सिर्फ माया है, धोखा है। और ये बहुत सुपरफिशियल बात नहीं कर रहा हूं जो हर कोई करता है, इस बात को समझने की बहुत जरूरत है। क्या आपके साथ आया था जब पैदा हुए थे, क्या आपके साथ जाएगा जब मर जाओगे? आपका शरीर, आपको पता है, आपका हर सेल हर साल बदल जाता है, पूरा शरीर बदल जाता है। क्या बचपन में पांच साल की उम्र में जो दोस्त थे, जिनसे प्यार करते थे, जो साथ थे, वो आज हैं? मरते वक्त वही लोग होंगे? नहीं होंगे। यहां कुछ भी अपना है ही नहीं। हर सुख का विषय ध्यान से सुनना, जो भी आपको सुख दे रहा है आज, वो कभी ना कभी दुख देकर ही जाएगा, क्योंकि वो मोह का कारण है। इस दुनिया में सबसे बड़ा दुख का कारण है मोह, अटैचमेंट। ये दुनिया हमें बांधती है, जिससे जितना प्यार करोगे बिछड़ना पड़ेगा, ये वो प्रकृति का नियम है, उतना ही दुख भोगोगे। अगर हम अध्यात्म को समझेंगे तो समझ में आएगा कि हमें थोड़ा सा चीजों से दूरी बनानी है, आत्मलीन होना है। We have to live inwards, अंदरूनी मन से जीना है।
आत्मा बन के जीना है। मैं इस दुनिया में आया हूं अपने कर्म करने, कर्म भोगने, सब आना जाना है, कुछ भी परमानेंट नहीं है, कोई रिश्ता परमानेंट नहीं है।
ये तो गीता का ज्ञान भी कहता है, क्या लेकर आए हो क्या लेकर जाना है, लेकिन ये कोई मान कहाँ पाता है भाई।
डेफिनेटली
इस बात को लोग नहीं मान पाते हैं। देखिए, उस कहते हैं ना, आप जो बातें कह रहे हैं इसको एक तरीके से मानना, अपने आप को स्पिरिचुअली इतना स्ट्रांग बनाना एक आम आदमी के लिए आसान नहीं होता है। उसके मन में हर समय, मानिए अब कल कोई सोच ले कि नहीं नहीं मेरे पास इतना पैसा हो तब मैं खुश होऊंगा, तो मन बेचैन रहेगा, परेशानी होगी, तड़प तड़प होगी। वो तड़प बेचैनी पूरे दिन इंसान सोचता रहता है, इससे कैसे कोई बाहर आए?
सबसे पहले मैं बोलूँगा, बहुत सारे करोड़पति अरबपति लोगों को भी जानता हूं और उनमें से ज़्यादातर मुझे कोई सुखी नहीं दिखा, कोई सेटिस्फाइड नहीं दिखा, कोई कंटेंट नहीं दिखा। सबके पास डिप्रेशन के दुख के अलग अलग कारण हैं। और मैंने तो ये देखा है कि एक मजदूर जो दिन भर मेहनत करके सूखी रोटी खा के सो जाता है, वो ज़्यादा बेटर life जी रहा है कहीं अमीर लोगों से जो दिन भर सिर्फ सोचते रहते हैं, परेशान रहते हैं, डिप्रेशन में रहते हैं, रिश्तों की वजह से, हेल्थ की वजह से, किसी चीज़ की वजह से। तो एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात हो गई, अध्यात्म को जीवन में कैसे अपनाएं। अध्यात्म की कोई गोली नहीं आती कि पचास रुपए की मार्केट से खरीदी, खा ली और हम आध्यात्मिक हो गए, हम मुक्त हो गए। अध्यात्म या फिर स्पिरिचुअलिटी इज अ पाथ, ये एक राह है, इसे जीवन में साथ लेकर चलना है हर चीज के। ये नहीं कि आध्यात्मिक बन गया तो करियर त्याग दिया, रिश्ते त्याग दिया, ऐसा नहीं करना। सब चीजों में जैसे दाल में छोंक डालते हैं, स्वादिष्ट बनाते हैं ना, हर चीज में अध्यात्म डालकर थोड़ा सा डिटैच होकर, थोड़ा सा अलग होकर इंसान को जीना, और वो मुश्किल काम नहीं है।
यानी आप ये मंत्र दे रहे हैं, ये मैं कहूँ कि आप ये मंत्र दे रहे हैं कि थोड़ा सा डिटैच हो जाओ तो फिर ऑटोमेटिकली खुद से अटैच हो जाओ।
ये आप इसको थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा हम अध्यात्म को, बेसिक चीजों को पढ़ लें। जैसे भी आपने भगवत गीता की बात करी, थोड़ा सा पढ़ लो, उपनिषद है, थोड़ा सा पढ़ लो, या आपका जो भी धर्म हो, हर धार्मिक किताब में आध्यात्मिक राह लिखी है, थोड़ा सा पढ़ो, थोड़ा समझो, थोड़ा थोड़ा हर दिन अपनाओ। अगर वो कहता है आत्मा ही सच है, तो हर दिन में थोड़ा सा समझो कि यार ये ये शरीर क्या, ये शरीर हूं मैं, या मैं इस शरीर को कंट्रोल करने वाला कोई हूं? क्या मेरी परिस्थितियां बस आए जा रही हैं? बहुत सारी परिस्थिति ऐसी होती है जो मिल जुलाकर हमें किसी एक पोजीशन पर लेकर जाती हैं, तो हमें एहसास होता है कि ये अलग-अलग नहीं हुआ था, ये मिल के हुआ। तो ये सब रैंडम नहीं है, ये सब कुछ एक प्लान के तहत हो रहा है। ये दुनिया इतनी सुपरफिशियल, इतनी सतही नहीं है। तो थोड़ा-थोड़ा आध्यात्मिक विचारों को अपनाएं, उन पे चिंतन करें। जैसे अटैचमेंट है, मोह है, हम रिश्तों को रिश्तों की तरह देख रहे हैं। मेरे पापा है, माँ है, भाई है, बहन है, दोस्त है, लड़ाई हो गई, झगड़ा हो गया, बीवी से झगड़ा हो गया, पति से झगड़ा हो गया। समझो कि मैं इन रिश्तों से परे एक इंसान हूं, एक आत्मा हूं। रिश्ते आने जाने हैं, वो इस दुनिया में कर्मवश मिले हैं, बहुत ज्यादा नहीं जुड़ना, किसी की बात को बहुत ज्यादा दिल पर नहीं लेना, अपने अपने हिसाब से, अपने विचारों से चलना है। इस तरीके से हर इंसान को थोड़ा-थोड़ा आध्यात्मिक सोच अपनानी है।
और आप देखना, अगर आपने अपना ली, उस राह पर चल दिए, कुछ ही महीनों में आपको अपनी life बहुत बेटर लगने लगेगी, बहुत हल्कापन फील होने लगेगा, तनाव के लेवल कम हो जाएंगे।
अभी तो भारीपन मुझे लगता है लोगों को ऑल टाइम रहता है, तनाव, डिप्रेशन, चिड़चिड़ापन। और मैं आपको एक वीडियो देख रही थी जिसमें आप ये कहते हैं कि सहनशीलता और सब्र जीवन के दो सबसे ताकतवर गुण हैं। कैसे?
सहनशीलता आजकल लोगों में कम होती जा रही है। एक तो हमें चाहिए सब कुछ जल्दी, बहुत जल्दी मिल जाए, आज सोच रहा हूं आज मिल जाए, क्योंकि हम देख रहे हैं ना, दुनिया भरी पड़ी ना, सोशल मीडिया भरा पड़ा है, कोई करोड़पति बन गया, कोई अरबपति बन गया, मैं मजदूरी करके रोटी कमा रहा हूं, वो इंसान मर्सिडीज में घूम रहा है। एक तो हमें बहुत जल्दी रहती है, फिर हम हमेशा अपने जीवन को जो हमसे ऊपर है उनसे कंपेयर करते हैं कि ये करोड़पति है, मैं नहीं बन पाया, मुझे मेहनत करके वो नहीं मिला, इसको देखो ऐसे ही मिल गया। और कभी भी उस इंसान से अपने जीवन को नहीं तोलते जो हमसे बहुत ज्यादा नीचा जीवन जी रहा है। आज आपके पास पैसा कम है तो एक इंसान ऐसा भी है जो सरकारी अस्पताल में अपने बच्चे को बचाने के लिए एक एक रुपया जोड़ के संघर्ष कर रहा है, लाइनों में लगा हुआ है, उसको ये भी नहीं पता कि मैं अपने बच्चे को बचा पाऊंगा नहीं बचा पाऊंगा, इतना पैसा भी नहीं है। और हम क्यों रो रहे हैं? मेरे मनपसंद गाड़ी नहीं आ पा रही, उसके पास तो घर हो गया, मेरे पास घर नहीं है, मैं किराए पर रह रहा हूं। तो अगर कंपेयर, वैसे मैं कहता हूं कंपैरिजन मत करो किसी से, आइसोलेशन में जीवन जियो, जैसा जीवन है जीऊंगा, चौड़े होकर जीऊंगा, मस्ती में जीऊंगा, कर्म करूंगा पर मस्ती में जीऊंगा। पर कंपैरिजन कर रहे हो तो सही तरीके से तो करो, अमीर से कर रहे हो तो उससे भी तो करो जो संघर्ष कर रहा है आपसे ज्यादा। आपको बहुत सारी चीजें प्लेट में मिल गई, उसको वो भी नहीं मिली, तब एहसास होगा कि अगर उसके पास ज्यादा है तो उसके पास कम भी है, मैं प्रिविलेज्ड भी हूं। उससे ग्रेटिट्यूड का भाव पैदा होगा, सहनशीलता बढ़ेगी कि आज जो मेरे साथ हो रहा है वो इतना बुरा भी नहीं है, एंड ऑफ द वर्ल्ड नहीं है, मैं सह सकता हूं। और अगली बात है, सहनशीलता बढ़ाने के लिए आपको एहसास करना होगा, एक परिस्थिति आई है वो मेरा पूरा जीवन नहीं है। जीवन एक किताब है, उसमें 100 पन्ने 200 पन्ने हैं, एक पन्ना है उसमें बुरा हो रहा है, सहकर आगे बढ़ ही जाना है तो सह लेता हूं ना, रो के सहूंगा, खुश होके सहूंगा, सहना तो है ही। तो मैं मजबूती के साथ सहता हूं ताकि आगे मुझे ध्यान रहे कि मैंने वो समय निकाला, मजबूती से निकाला, खड़ा रहा, तो मैं सब कुछ कर सकता हूं। मेरे सबकॉन्शियस माइंड पे वो बात रजिस्टर होगी, मैं सब कुछ कर सकता हूं, हैंडल कर सकता हूं।
वो छह तरीके कौन से हैं जो मन और मस्तिष्क को ठंडक पहुंचा दे, जिसका जिक्र आप करते हैं कि ये छह तरीके अपना लो तो दिमाग भी शांत हो जाएगा, मन की जो बेचैनी है वो भी खत्म हो जाएगी, वो क्या है?
देखिए, सबसे जरूरी है अपने आप को एज अ मी, मैं Anubhav Jain हूं, मैं अपने आप को Anubhav Jain की तरह देखूंगा तो मैं जीवन में सिर्फ दुखी रहूंगा, दिमाग परेशान रहेगा, जो जो भी हो रहा है सब कुछ दिल पर लूंगा, किसी ने एक शब्द गलत बोल दिया, ताना मार दिया, दिल पर ले लूंगा, एक छोटी सी चोट लग गई, लॉस हो गया, दिल पर ले लूंगा, Anubhav Jain के साथ कैसे ऐसा हो गया। सबसे जरूरी है अपने आप को दो इंसानों के रूप में देखो। आप इस शरीर को चलाने वाले हो और ये शरीर का नाम Anubhav Jain है। मैं हमेशा कहता हूं, Anubhav Jain तू ये क्या कर रहा है, तू क्यों फंस रहा है, तेरा जीवन इससे बड़ा है।
तू इतना तनाव क्यों ले रहा है भाई, आगे बढ़ेंगे, कुछ ना कुछ कर ही लेंगे, पहले भी झेला है तनाव, आगे बढ़ जाएंगे। तो मैं खुद को अपने बच्चे की तरह, अपने छोटे भाई बहन की तरह ट्रीट करता हूं। वही हमें करना है। खुद से थोड़ा सा डिटैच होकर जियो, खुद से थोड़ा सा अलग होकर जियो, खुद को दो इंसानों के रूप में बांट लो। एक है समझाने वाला, एक है बड़ा, एक है बड़ा भाई, वो तुम हो, और एक है ये शरीर जो आज परिस्थितियों में फंसा हुआ है, वो तुम्हारा नाम है। तुम्हें खुद को समझाना है, खुद को बताना है।
नहीं तो फिर आप मतलब ये कह रहे हैं कि भगवान बन जाओ।
नहीं नहीं, भगवान तो कभी बनना ही मत। जो इंसान खुद का भगवान बनने की कोशिश करता है उससे बर्बाद कोई इंसान नहीं, वो डिप्रेशन में चले जाता है, वो सिर्फ दुखी रह सकता है, क्योंकि हर इंसान को निर्धारित कर्म मिले हैं। हम कुछ चीजें कर सकते हैं, सब कुछ नहीं कर सकते। इस प्रकृति के पास, इस नेचर के पास, इस यूनिवर्स के पास अनगिनत ऐसे निमित्त हैं, ऐसे टूल्स हैं, एक क्षण में हमारी सारी प्रिडिक्शंस जो मैं सोच के चल रहा हूं, जिसके लिए मेहनत करी, एक क्षण में खाक कर देगा। क्या कर लोगे?
और आप एक और बात कहते हैं कि बोल दो, पागलों की तरह जियो, मस्ती में जियो, हम्म, सब कुछ भूल करके जियो, सब कुछ खो करके जियो।
ये मैं हमेशा कहता हूं, बार बार कहता
ये कैसे हो?
हूं। ये ऐसे होगा, कितने जीवन मिले हमें? सात जीवन मिले, आठ जीवन मिले, एक जीवन मिला है इस चेतना के साथ, इस दिमाग के साथ। दुख में काट लो, रोते हुए काट लो, डिप्रेशन में काट लो, कोई पूछने नहीं आएगा, कोई ताली नहीं बजाएगा, कोई ट्रॉफी नहीं देगा, कोई सांत्वना नहीं देगा। जब बूढ़े हो जाओगे, बिस्तर पे पड़े होगे मरने को, तब सोचोगे यार जीवन जी लेता। या जब ऊपर पहुंच जाओगे ईश्वर के पास, वो कहेंगे बेटा ऊर्जा दी थी, जीवन जीने को दिया था, कुछ अच्छाइयां दी थी, कुछ परेशानियां दी थी, तूने जिया क्यों नहीं बेटा? क्या जवाब दोगे उनको? खुद सोचोगे मैं तो जी सकता था यार, मैं परिस्थितियों में फंसा रहा, मैं जीवन को देख सकता था, आनंद ले सकता था, घूम सकता था, फिर सकता था, लोगों से बात कर सकता था, अपनों को प्रेम कर सकता था, कुछ नहीं किया, तनावों में जीता रहा। पहले पढ़ाई का तनाव, फिर शादी का तनाव, फिर बच्चों का तनाव, करियर का तनाव, रिटायरमेंट का तनाव, बस यही करता रहा और एक दिन मर गया। तो इसलिए मैं कहता हूं खुलकर जियो, आज ये भी जीवन है, ये पल तुम्हारा जीवन है।
अनुभव जी, मैं एक और बात कहना चाहती हूँ। आप खुल करके जीने की बात करते हैं, आप जो ये बातें कर रहे हैं, ये मैं कहूँ कि पुराने वक्त की बात मैं करूँ, जब ये एंड्रॉयड नहीं थे, इस तरह की टेक्नोलॉजी नहीं थी, लोग ऐसे ही जीते थे।
हाँ जी,
तो फिर आज क्या फर्क हो गया, क्यों ऐसा लोगों ने जीना छोड़ दिया?
एक तो इसका सबसे बड़ा कारण है कि टाइम बदलता है, परिस्थितियां बदलती हैं, तो जीने के तरीका भी बदल जाता है। तो आजकल life हो गई है बहुत फास्ट। लोग चौदह-चौदह घंटे कॉर्पोरेट में मेहनत कर रहे हैं, मजदूरी भी लोग चौदह-चौदह, बारह-बारह घंटे कर रहे हैं। मैं देखता हूं पसीनों में भीगे होते हैं मजदूर। तो life बहुत फास्ट हो गई है, सब कुछ जल्दी करना है यार, जल्दी कमाना है यार, जल्दी अपना घर हो यार, तेरे पास घर नहीं है अपना, तेरी शादी नहीं हुई यार, ये नहीं हुआ, तो एक रेस हो गई। Life has become a race today.
एक लगी बंदी चीजें हैं, हम उनके लिए जिए जा रहे हैं, मेहनत करे जा रहे हैं, कभी खुद को पहचानते नहीं, खुद को समय नहीं देते, अपनों को समय नहीं देते, बस वो रेस में जी रहे हैं। एक रेस खत्म हुई, दूसरी रेस चालू हुई, धीरे धीरे करके इंसान पैदा होता है, फिर उसको पढ़ाई की रेस में धकेल दिया जाता है, फिर शादी होती है, फिर बच्चे की रेस में, फिर बच्चों को बड़ा करना है, फिर उसके बाल उड़ जाते हैं।
नहीं, ये तो अनुभव जी, लेकिन ये तो वो चीज़ है ना जो एक हम कहें कि हमारी सोसाइटी में जो एक कल्चर पैटर्न रहा है वो तो इसी को तो आप फॉलो कर रहे हैं। आप बड़े होंगे, पढ़ाई करेंगे, नौकरी करेंगे, शादी करेंगे, वो तो आपकी एक तरह से कहें कि सोशल life का हिस्सा है, तो इसमें तनाव कैसा?
नहीं नहीं, हाँ, लेकिन, लेकिन, लेकिन इसकी स्पीड बहुत बढ़ा दी गई है। पहले लोग 12-14 घंटे काम करके घर पे आके मेल्स का रिप्लाई नहीं दे रहे होते थे, करते थे लोग पहले भी मेहनत हमेशा से करते आए हैं, दबाव वाली मेहनत नहीं करते थे। आजकल मार्केटिंग में आप देखो फील्ड में क्या हो रहा है, लोगों को इतने टारगेट्स दिए जा रहे हैं। मेरे पास इतने लोग आते हैं कि भैया मैं 14-14 घंटे काम कर रहा हूं तो भी मेरे सर पर तलवार लटकी हुई है, अगले महीने निकाल दिया जाऊंगा, मैं क्या करूं? मैं कहता हूं भाई तू जितना कर सकता है वो कर, निकालना निकाल देंगे, तू मर थोड़ी जाएगा, कुछ ना कुछ कर लेगा। तो हम पे इतना दबाव है, हर चीज का प्रेशर है कि वही सोशल life हम दबाव में जी रहे हैं। खुद के लिए टाइम, पहले लोग क्या शाम को मंदिर जाते थे, अगर आप आज आप देखो एक चीज नोट करना, आज शाम के समय आप घर से बाहर निकलोगे मंदिर खाली मिलेंगे, या मस्जिद या जो भी हमारे प्रार्थना का स्थल है वो खाली मिलेंगे, और शराब के ठेकों के बाहर लाइनें लगी होंगी। यही हमारी परेशानी का कारण भी है, तनाव का कारण भी है। ये हमारी life को दिखा रहा है कि हम किस राह पर चल रहे हैं। एक इंसान अपने सपने कभी पूरे नहीं कर पाता, बस अटका रहता।
और आप यहाँ एक कह रहे हैं कि किसी एक इंसान को अपनी ज़िंदगी में भरोसेमंद बना लो जिससे तुम अपनी बात कर पाओ, हाँ। है ना? लेकिन आप अपनी ही बातों में ये भी कहते हैं कि किसी इंसान पे भरोसा करोगे तो वो तुमको गिरा भी देगा, तो फिर?
सबसे पहले इसमें मैं ये कहना चाहता हूं कि सबसे पहला वो इंसान जिस पे आपको भरोसा करना है जीवन भर के लिए वो है जो पैदा होते ही आपके साथ था और मरते वक्त भी आपके साथ होगा, वो हो आप खुद। जिसने खुद पे भरोसा नहीं किया वो किसी पे भी भरोसा कर ले, वो कभी कुछ नहीं कर पाएगा। तो सबसे पहला इंसान है आप खुद। खुद पे भरोसा करो कि हाँ मैं कर सकता हूं, हाँ मैं जी सकता हूं, हाँ मैं संभाल सकता हूं। एक तो इसका मतलब ये हो गया। इसके बाद दूसरा वो इंसान आता है जो इंसान ही नहीं है, जो है ईश्वर, या ईश्वर में विश्वास नहीं है तो प्रकृति, नेचर, जो आपको इस दुनिया में लेकर आई, आपको नर्चर कर रही है, आपको पाल रही है, आपको संभाल रही है, यहां तक जिंदा लेकर आई है ना। हजार कारण है, एक इंसान कभी भी मर सकता है, बीमारियां हैं, पर यहां तक लेकर आई, उस पर भरोसा करो, वो संभाल लेगी। और अगर आपकी life में एक दो लोग ऐसे हैं जिनको अक्सर हम पीछे कर देते हैं, जैसे माता पिता हैं, बार बार हमसे पूछते हैं कैसा है, प्रेम करते हैं, हम कहते हैं आप मत बोलो, आप मत बात करो, दोस्तों के पीछे पीछे भागते हैं, दोस्त मिल जाए, गर्लफ्रेंड मिल जाए, बॉयफ्रेंड मिल जाए, उनको बिल्कुल इग्नोर कर देते हैं, वो साइड में पड़े रहते हैं। जो हमसे जेन्युइन प्रेम करते हैं, थोड़ा भरोसा उन पे जमा लो ना। वो
और आप ये क्यों कहते हैं फिर प्यार में धोखा मिला, जिंदा लाश नहीं, मतलबी बन जाओ, इसके लिए कहते हैं आप?
देखिए नहीं, देखिए ये बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक है, प्यार में धोखा मिला। बहुत से लोग इस वजह से जान भी दे देते हैं, सालों साल डिप्रेशन में भी फंस जाते हैं। तो मेरे पास बहुत से मैसेज आते हैं ऐसे लोगों के, और ऐसी स्थिति में क्या होता है हम नहीं समझ पाते, लेकिन वो इंसान बिस्तर पर पड़ जाता है, मैंने लोगों को ऐसा देखा है, वो बिस्तर पे पड़ जाते हैं, बिस्तर से उठ नहीं पाते, उनका पूरा जीवन, करियर, फैमिली life सब बर्बाद हो जाती है, वो लोग पागल हो जाते हैं। तो उन लोगों को समझाना पड़ेगा, भाई इस इंसान से ऊपर तेरा जीवन है, ये इंसान धोखेबाज था, ये तुझसे प्यार नहीं करता था, क्योंकि लोग सोचते रहते प्यार था, प्यार था, प्यार था, वही सब कुछ था, अब कुछ नहीं बचा। तो उसको ये समझना पड़ेगा वो धोखेबाज था, उसको परवाह नहीं कि तू आज मर जाए तो कौन करेगा तेरी परवाह, तू ही तो करेगा ना, उसकी बला से तू मर जाए। वो तो खुश है अपने जीवन में, उसके बच्चे हो गए, वहीं उन पे जा रहा है, तेरा कौन देखेगा, तू पड़ जा बिस्तर पे। डिप्रेशन तो होता है, जेन्युइनली सब बहुत ज्यादा डिप्रेशन होता है,
हम्म, मुझे एक और बात बताइए, आप कहते हैं कि दस दिनों में ये उपाय कर लो, ये तरीके अपना लो, जीवन बिल्कुल बदल जाएगा, वो क्या तरीका है और क्या ये बात हो सच में ऐसी है कि बदल जाएगी?
डेफिनेटली हो सकती है। जीवन ऐसे ही बदलता है। दस दिन तो हमें सिर्फ एडजस्ट करने के लिए चाहिए। दस दिन में जो सबसे ज़रूरी चीज़ आप कर सकते हो वो है अपनी दिनचर्या। इस life में सबसे ज़रूरी चीज़ है आपका रूटीन life, दिनचर्या। हमें सबको होलसम life जीनी है, हर दिन तनाव भी लेना है, दुखी भी होना है, लेकिन कुछ समय बाग में भी बिताना है, प्रकृति के बीच में भी बिताना है, उगते सूरज को देखना है, हवा को हाथ खोलकर गले लगाना है, शाम को मंदिर जाओ, अपने प्रार्थना के स्थल जाओ, आरती करो, मुक्त होकर करो, अपने घर वालों को समय दो, अपने भविष्य के लिए कर्म करो जो दस साल बाद आपको फल देगा। एक घंटा अपनी हॉबी को लगाना है, पैशन को लगाना है, जो निर्धारित काम है वो सब भी करने हैं, बीच में ब्रेक भी लेने हैं, हर हफ्ते नई जगह जाओ, अलग अलग तरीके के लोगों से मिलो, बात करो, होलसम life जियो। अपने आप से हर दिन दस मिनट हर इंसान को शुक्रगुजार होना है जो जो भी जीवन में अच्छा हो रहा है। हर दिन कल के लिए थोड़ा सा प्लान बनाना है, इस तरीके से पूरे दिन को डिवाइड कर लें तो आपका हर दिन अच्छा जाएगा और आपकी life डेफिनेटली बहुत बेटर हो जाएगी।
अनुभव जी, आजकल एक बात बहुत देखी जाती है, जो यंगस्टर्स हैं वो प्यार में धोखा खाने के बाद अपने आप को कभी कंट्रोल नहीं कर पाते, बैलेंस नहीं कर पाते, ऐसी सिचुएशन में क्या करना चाहिए?
देखिए, सबसे पहले हमें समझना होगा कि ये एक चीज़ है, इट्स अ थिंग. प्यार में धोखा खा के डिप्रेस्ड हो जाना, बहुत डाउन फील करना, बहुत मेंटल हेल्थ को नुकसान पहुंचना, हमें एक्सेप्ट करना होगा, क्योंकि ज़्यादातर लोग इसको रिजेक्ट कर देते हैं कि यार तू तो पागल हो रहा है, लड़की तो थी, लड़का ही तो था, ऐसा क्यों हो रहा है। हमें ऐसा नहीं करना। हमारे आसपास किसी इंसान के साथ ये हो रहा है या हमारे साथ भी हो रहा है तो हम सेल्फ उसमें चले जाते हैं, हम अपने आप को क्वेश्चन करते हैं, यार मैं इतना बेवकूफ़ इंसान हूँ कि एक इंसान के लिए मैं इस कंडीशन में आ गया। ऐसा नहीं है, जो हुआ है वो बुरा ही हुआ है, मेंटल स्टेट पे अफेक्ट पड़ा है, उससे धीरे धीरे उभरना है, खुद को उस इंसान से अलग देखना है। हम कुछ समय से खुद को उस इंसान से जोड़कर देख रहे थे, भविष्य के सपने बना लिए, ऐसे जिएंगे, यही होगा, सब कुछ यही है, कुछ समय से देख रहे थे, तो वो अचानक से भ्रम टूट गया, तो हम we are in a state of disbelief, हमें यकीन नहीं हो रहा कि ऐसा हुआ है, तो इसलिए हमारे चारों तरफ की दुनिया खत्म सी लगती है। बट हमें उस बबल से बाहर निकलना है। इससे पहले भी जी रहा था, इस इंसान के आने से पहले तब भी खुश था, इसके बाद भी जी सकता हूं, धीरे धीरे आगे बढ़ना है। एक तो उसके ख्यालों को बार बार दिमाग में रोटेट मत करो, टॉपिक्स को change करो, और उसके लिए सबसे जरूरी है पहले मन की भड़ास निकालो।
गुस्सा है, गाली देनी है, जो करना है उससे मत निकालो, अपनों से निकालो, अपनों को बोल दो भाई मैं परेशान हूं, मेरी बात सौ बार सुन ले, मैं उसकी बुराई करूंगा, मन की बात निकालूंगा, उस मन की बात को बाहर निकालो, मैं कैसा फील कर रहा हूं, कितना डिप्रेस्ड हूं, ये हुआ है गलत, एक्नॉलेज करो। उसके बाद एक एक कदम करके life में वापसी करनी है, खुद को अपनाना है, आगे बढ़ना है, खाली नहीं बैठना, लेटे रहना रहा बिस्तर पे कि वो इंसान गया जीवन खत्म। एक एक कदम करके आगे बढ़ाओ, चोट लगी है हील करना है, हर दिन कुछ ना कुछ पॉजिटिव करो। पढ़ाई करनी है एक घंटे कर लो, पढ़ाई कर रहे हो नहीं कर पा रहे ना, एक घंटे कर लो, जितना हो पा रहा है, बट पॉजिटिव कर्म करने हैं।
अनुभव जी, आप ये कह तो रहे हैं पॉजिटिव कर्म करने हैं, लेकिन उस वक्त तो किसी इंसान का मन ही नहीं लगता, तो कुछ और दुनिया में नजर नहीं आता, तो वो ये करे कैसे, खुद को मोटिवेटेड कैसे रखे वो?
हाँ, हाँ, सबसे पहले तो उस इंसान को एक्सेप्ट करना है कि वो जीवन से गया। हम अटके रहते हैं, आ जाएगा, क्या आ सकता है, क्या ये जो हुआ नहीं हो सकता है। एक्सेप्ट करो, वो इंसान गया, मर गया, अब आपके लिए वो मर गया। वो अपने जीवन में शादी करे, बच्चा करे, खुश रहे, औरों को धोखा दे, आपके जीवन के लिए मर गया। That's the end of story for you. अब आपको उसके बिना अपने जीवन की रचना करनी है, आगे बढ़ना है, उस बात को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। उसके गिफ्ट, उसकी फोटो, उसकी चीजें, उनको हटाकर फेंक दो। बहुत क्लीशे एडवाइस है पर बहुत जरूरी है। एक बार मन की भड़ास निकाल दी, फिर उसके टॉपिक को change करो। आपके दोस्त आएंगे उसके बारे में बात करने, बोल दो भाई बस हो गई उसकी बात, मन की भड़ास निकल गई, आगे बढ़ना, मुझे life में आगे बढ़ना।
इतना आसान नहीं होता, लेकिन जो मैं समझ रही हूँ इतना आसान तो नहीं है।
हाँ आसान नहीं है, बट स्टेप्स, स्टेप्स लेने हैं ना, एक एक करके लेना है। सुई है, सुई के अंदर धागा डालते हैं, सीधा थोड़ी डल जाता है। उस धागे को बहुत पतला करके एक एक स्टेप लेके बहुत प्यार से डालना पड़ता है। स्टार्ट तो करो। अभी आपका बेड से उठने का भी मन नहीं कर रहा। अभी रिसेंटली मैं भी एक ऐसे इंसान से बात कर रहा था जिससे, जिसका बेड से उठने का भी मन नहीं कर रहा, प्यार में धोखे की वजह से। मैंने उसे सिर्फ इतना कहा, दिन के समय बिस्तर तेरा दुश्मन है, खाली बैठ जा, बाहर चौक में बैठ जा, पार्क में चले जा, मॉल में चले जा, दोस्त के पास चले जा, कमरे में बैठे नहीं रहना, क्योंकि बैठे रहेगा उसी के ख्याल घूमते रहेंगे। लोगों से बात कर, एक एक स्टेप ले। जरूरी नहीं कि मेहनत कर रहा है, मजदूरी कर रहा है, एक एक स्टेप लो, कुछ एक्टिविटी रखनी है life में, धीरे धीरे तभी life ट्रैक पर वापस आएगी। life समझ पाएगी कि आप उस स्थिति से आगे बढ़ने के योग्य हो, बढ़ना चाहते हो, will power जाग रही है। Will power को जगाना सबसे जरूरी है, इच्छा शक्ति को, कि मुझे जीवन में लड़ना है, मुझे अंतिम सांस तक जीना है, अपने लिए लड़ना है। वो कैसे जगेगी? एक एक स्टेप लेकर, जितना ले पा रहे हो। अपने आप को बोलो यार मैं सिर्फ उठ के बाहर पार्क तक गया, मैंने ये भी बड़ा काम करा है, शुरुआत कर ली है, एक स्टेप ले लिया है, धीरे धीरे आगे बढ़ जाओगे।
नहीं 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 नहीं, ये जो आप कह रहे हैं, देखिए कि आ, आ, उठो, उठ करके बाहर निकलो, ये उठने से लेके बाहर निकलने तक ये जो पहला स्टेप है, देखिए पहला बढ़ गया तो फिर दूसरा बढ़ ही जाएगा, ये कैसे कोई बढ़ाए, ये कैसे यकीन कराए कि जो हो गया वो बुरा हुआ और इससे आगे भी जिंदगी है? मैं ये जानना चाहती हूँ, वो एडवाइस क्या होगी?
कि वो एडवाइस क्या होगी?
वो एडवाइस क्या होगी कि आप पहला स्टेप ले लें। देखिए जिंदगी में पहला स्टेप तो मुश्किल होता है।
मैं अक्सर जैसे मेरे पास कोई आता है, मैं उसको सबसे पहले कहता हूं तू मर गया है, हाथ पैर तेरे ब्लॉक हो गए, दिमाग ब्लॉक हो गया है। सबसे बुरी हालत किसकी है इस दुनिया में? जो बिस्तर पे पड़ा है, जिसके हाथ पैर नहीं हिल रहे हैं, दिमाग चालू है, मेंटल वो कोमा, कोमा से भी बुरी स्टेजेस होती है।
तरह से कोमा की कंडीशन।
मैंने देखा है लोगों को, दिमाग चल रहा है पर हिल नहीं सकते, बाथरूम भी नहीं जा सकते। जीवन में सबसे बुरी स्टेज वो है। वो लोग भी जिंदा है, वो लोग भी जी रहे हैं, पर सबसे बुरी स्टेज वो है क्योंकि वो चाहकर भी नहीं कर सकते। और अभी हमारा सिर्फ मन नहीं चाह रहा करने को, पर हाथ पैर सलामत है, ऊर्जा है, ताकत है करने की। तुम मुझे या किसी को भी ये बताना पड़ेगा, भाई तू भी जिंदा है, मरा नहीं है। अभी एक life की कहानी बची है 70 से 80 साल की, 20 साल की उम्र है, 25 की उम्र है, 50-60 साल बचे हैं, बहुत लंबी कहानी है, अलग-अलग परिस्थिति आएंगी, लोग आएंगे। ये एक फेज ऑफ life था, कितना ही बुरा था, तू कितना ही परेशान है, पर ये एक फेज ऑफ life है। कहानी में 10 पन्ने हैं, 200 पेज की पूरी कहानी नहीं है। तू इससे उभर सकता है, टाइम चाहिए तुझे, खुद को टाइम देना होगा, एक एक कदम आगे बढ़ाना होगा, तुम निश्चित ही आगे बढ़ जाओ।
इसमें सेल्फ टॉक कितना काम करेगा?
सेल्फ टॉक life में सबसे जरूरी है। Self talk directly affects your subconscious mind. ये दुनिया हमारे, हमारी दुनिया हमारे अवचेतन मन से, सबकॉन्शियस माइंड से चल रही है। आप नेगेटिव सेल्फ टॉक करते रहो, मुझसे नहीं हो पाएगा, मेरे बस की कुछ नहीं है, मैंने कुछ नहीं किया, मुझ में टैलेंट नहीं है, काबिलियत नहीं है, बोलते रहो। एक बार बोलोगे, 100 बार बोलोगे, 1000 बार बोलोगे, वो छप जाएगा। फिर कोई भी सिचुएशन आगे खड़ी होगी ना, छोटी से छोटी भी, दिमाग कहेगा तेरे बस की नहीं है बेटा, तू रहने दे। और मैं 100 बार बोलूंगा यार ऊर्जा है, शक्ति है, काबिलियत है, कर लूंगा, देख लूंगा, संभाल लूंगा, उठ जाऊंगा। जैसे मेरा एक हमेशा एक मंत्र है जो मैं लोगों को देता हूं कि आप कितनी ही मुश्किल स्थिति में फंस जाओ, ऐसा लग रहा हो कुछ नहीं हो सकता, खुद से सिर्फ ये बोलो यार मरेंगे थोड़ी, कुछ ना कुछ तो कर ही लूंगा ना यार।
मतलब आप अनुभव, जो मैं आपकी बातों से रीड कर पा रही हूँ, आप ये कह रहे हैं कि आ, आ, ये कहा जाता है, कहावत होती है कि which comes around you which goes around you. भाई एक कहावत है जो भाई जो आपके इर्द गिर्द है वही घूम फिर कर आता है। यानी आप ये कह रहे हैं कि हमें माइंड से खुद को पॉजिटिव सिग्नल देने की ज़रूरत है।
हाँ, माइंड में, माइंड एक किताब है, उस किताब में आपने हर पन्ने में नेगेटिविटी भर दी, और जब भी कोई भी सिचुएशन life में आएगी तो क्या होगा, वो किताब खुलेगी ना, आपका माइंड आपको बताएगा ना क्या करना है। वो बहुत फास्ट होता है इसलिए हम समझ नहीं पाते, बट हमारा माइंड बता रहा है। मैं यहां बैठा हूं तो मुझे मेरा माइंड बता रहा है कहां बैठा हूं, क्या हो रहा है, किसके सामने बैठा हूं। तो माइंड एक किताब है, उसमें छापते रहो, रेगुलर कुछ ना कुछ रजिस्टर हो रहा है जो हम देख रहे हैं, सुन रहे हैं। और मैं अगर रेगुलरली नेगेटिव बोलता रहूंगा या मेरे माता पिता मेरे लिए नेगेटिव बोलते रहेंगे तो वो एक बिलीफ बन जाएगा, धीरे धीरे माइंड को यकीन हो जाएगा यही सत्य है, चाहे वो नकारात्मक बात हो चाहे वो सकारात्मक बात हो। तो हमारा ये फर्ज है, ये समझदारी है खुद के प्रति कि चाहे तो एक पेज पे मैं कहता हूं लिख कर लिख लो अपने लिए पॉजिटिव टॉक्स, देख लेंगे यार, संभाल लेंगे यार, पूरे दिन मेहनत करनी है, फल जो भी हो करना है यार। और बार बार उन्हें देखते रहो या बार बार सोचते रहो, आपका दिमाग उससे एडजस्ट कर लेगा। मुश्किल से मुश्किल परिस्थिति में कहेगा कर लेंगे भाई, देख लेंगे जो होगा।
मतलब आप ये कह रहे हैं कि जो फीड करोगे वही रिजल्ट आएगा, है ना?
हाँ, सिंपल सिंपल मैकेनिज्म है, बहुत सिंपल मैकेनिज्म।
सिंपल, मतलब अगर अगर अच्छा सोचोगे तो फिर अच्छा होगा, बुरा सोचोगे तो बुरा होगा।
ऐसा नहीं होता कि बुरा सोचने से प्रकृति कंस्पायर करके बुरा ले आएगी, ऐसा नहीं होता। बुरा सोचने से हमारा माइंड अच्छी बुरी परिस्थिति में बुरे रिएक्शंस देता है। अच्छाई बुराई सबके साथ होगी, जीवन मृत्यु सब देखेंगे, हारी बीमारी सब देखेंगे, पर उस स्थिति में हमारा माइंड क्या रिएक्शन निकाल रहा है कि भाई कर लेंगे, देख लेंगे, ये कर, ये तेरे से नहीं हो पाएगा, जीवन खत्म, ये रिएक्शन।
अच्छा, एक बात और, आप ये कितना मानते हैं इस बात को कि चुप रहना बेहतर है कि बोल देना बेहतर है?
चुप रहने से बढ़िया इस दुनिया में कोई चीज नहीं है। Most of the things around you is scream. आपके आसपास ज्यादातर चीजें, लोग, बातें चीखे हैं। एक इंसान को जबान मिली है बोलने के लिए, पूरे दिन में वो हजारों शब्द बोल सकता है, जो मन में आए बिना सोचे बोल सकता है। हर चीज को मैं दिल पे लेना शुरू कर दूं, जवाब देना शुरू कर दूं, क्या होगा? अगली बात है, हम सड़क पे चल रहे हैं, ठीक है, कीचड़ पड़ी है, गलती से पैर पड़ गया, कपड़ों पे कीचड़ आ गई, तो मैं क्या करूंगा? दोबारा छलांग लगाऊंगा, कीचड़ से बदला लूंगा, लड़ाई करूंगा? या कोई कुत्ता सड़क पे भौंक रहा है तो मैं उससे लड़ूंगा क्या? नहीं लड़ता ना, साइड में होके निकल जाता हूं। तो हम इमेच्योर लोगों को, भीड़ को इतनी इंपॉर्टेंस क्यों दे रहे हैं? उसके मन में जो आया गलत सलत उसने बोल दिया, यार मुझे अपनी life में आगे बढ़ना है, मेरे जीवन के कुछ मकसद है, पीस ऑफ माइंड चाहिए, तो मैं क्यों उससे बहसबाजी में पड़ूं? वो तो कितना भी नीचे गिर सकता है। एक इंसान जो बदतमीज है, जिसका पर्पस ही आपको टारगेट करना है, आपसे बहस करना है, वो तो खुश हो जाएगा ना, आप बहस करने लगोगे, वो अपना लेवल यहां था यहां गिराएगा, फिर आप वहां पहुंचोगे, फिर यहां पहुंचेगा, वो तो लेवल गिराते चले जाएगा और आपका भी लेवल गिर जाएगा, मेरा लेवल गिर जाएगा, हम कहां पहुंचे?
ये लेकिन आप कह रहे हैं कि चुप रहना कई हालातों में अच्छा होता है, लेकिन ये भी कहा जाता है कि जब इंसान बहुत चुप रहता है, अपने मन ही मन अंदर चीज़ों को लेता रहता है, तो वो डिप्रेशन का भी शिकार होता है।
हाँ, वो ये दोनों एक अलग,
तो इसको कैसे, दोनों को अलग करके कैसे देखें?
एग्जैक्टली एक तो life में सबके ऐसे लोग होंगे, मटेरियल्स होंगे या अनजाने लोग आएंगे जो सिर्फ आपका समय बर्बाद करने के लिए आएंगे। सड़क पे किसी से, किसी ने गाड़ी को ओवरटेक कर लिया, वो इंसान तो लड़ने को आतुर है, बस सारी फ्रस्ट्रेशन इसी पे निकाल दूंगा, आएगा तूने कैसे कर दिया, ये कैसे कर दिया, आपको भी गुस्सा आएगा, तेरी हिम्मत कैसे हुई, तू जानता नहीं मैं कौन। नहीं यार, उसे बोलो भाई ये हुआ है, पुलिस को बुला लेते हैं, जो हर्जाना है भर देते हैं, मुझे लड़ाई नहीं करनी। इसी तरीके से हर इंसान के घर में टॉक्सिक लोग होते हैं और उनका वो खुद फ्रस्ट्रेटेड होते हैं, वो चाहते हैं कि किसी तरह आपको आपकी राह से भटका दे। और ऐसे मेरे पास बहुत सारे केसेस आते हैं, खासकर लड़कियों के आते हैं, they are trying to study and make a career, जो कि आज भी इंडिया के टाउन्स में, टीयर थ्रीज में नॉर्म नहीं है, उनको रोका जाता है। शहर वाले इस बात को नहीं मानते, पर मेरे पास हज़ारों लड़कियों के ऐसे मैसेज आए हैं कि उनको डिस्करेज किया जाता है पढ़ने से। कैसे किया जाता है? बार बार ये काम कर, ये काम कर, तू पढ़ के क्या करेगी, तुझे करियर तो बनाना नहीं है, तुझे तो ये करना है। इससे उनके अंदर सेल्फ बिलीफ खत्म होता है, कॉन्फिडेंस खत्म होता है, तू नहीं कर पाएगी।
वो कहती है मैं नहीं कर पाऊंगी। तो उन लोगों को ये समझना जरूरी है, ये चीख है दुनिया की, इसको रिस्पॉन्स नहीं देना, एक तो लड़ना नहीं इनसे, वो और कुछ बोलेंगे, अपनी राह पर फोकस रखना है, मुझे इंडिपेंडेंट बनना है, मुझे अपना करियर बनाना है, ये मेरा फोकस है। कोई सौ बार बोले, हजार बार बोले, बोलता रहे, भविष्य को वो देख लेंगे, मैं भी देख लूंगा, प्रत्यक्ष को प्रमाण की क्या जरूरत है, जब मैं कुछ बन जाऊंगी तब चुप हो जाएंगे।
नहीं, लेकिन इस चीज़ को, इस बात को कि चुप रहते रहते एक आदमी जो परेशान हो जाता है, डिप्रेशन का शिकार हो जाता है, वो कैसे खुद को बाहर निकाले? क्योंकि आप कह रहे हैं हर परिस्थिति में बोलो मत, ठीक है, नहीं बोलो, गुड एडवाइस, लेकिन कहाँ बोलना है कहाँ नहीं बोलना है ताकि आपके मन पे उसका असर ना पड़े, ये कैसे होगा?
बिल्कुल सही बात है। एक तो सबसे पहले क्लैरिटी लाओ, सत्य को एक बार जरूर बोलो। कोई इंजाम लगा रहा है गलत तरीके से या गलत बात कह रहा है जो आपने नहीं करी, सत्य को जरूर सामने लाओ। बार बार नहीं चीखना, एक बार क्लैरिटी से बोलना है। मन में अपने के लिए बात है, छुपी हुई है, बुरा लगा, एक बार बोलो, डिस्कस करो, ठीक है। इस तरीके से आप अंदर ही अंदर घुट रहे हो, आपका कोई सीक्रेट है, कुछ बुरा हुआ, वो बाहर निकलने को आतुर है पर आप घोट रहे हो। एक बार अपने माता या पिता के पास प्रेम से चले जाओ, उनसे बोल दो कि आप मुझे जज मत करना, मैं बहुत परेशान हूं, जी नहीं पा रहा हूं, एक बार बात सुन लोगे? सुन लेंगे। ऐसा नहीं है कि वो हमेशा ही गलत हो जाएंगे तो मैं डांट देंगे, सुन लेंगे। उन्हें जब समझ में आ जाएगा कि जरूरी है, उस तरीके की बातों को एक्सप्रेस करो, मन की भड़ास को निकालो, पर दूसरे के मन की भड़ास को रिएक्शन नहीं देना। अब आप समझ रहे हो इस चीज का फर्क। अपने मन की फीलिंग्स को, भावनाओं को निकालना है सही तरीके से, लेकिन जो दूसरे आप पर अपनी भड़ास निकाल रहे हैं, आपको रोकने की कोशिश करनी है, उसको भापना है कि ये कर क्या रहा है, ये मेरा भला चाहता है, नहीं चाहता, मुझे ताने दे रहा है, मैं पढ़ाई करने बैठी हूं, तेरे से नहीं हो पाएगा, तो ये मेरा भला तो नहीं चाहता, तो इसकी बात पे मैं रिएक्शन क्यों दूं और इसकी बात से घुटू ही कोई इस इंसान को इंपॉर्टेंस क्यों दूं? रिश्ते खून से थोड़ी बनते हैं, रिश्ते तो प्रेम से और साथ खड़े रहने से बनते हैं। वो इंसान कोई भी हो, मेरे लिए कुछ नहीं है, मुझे आगे बढ़ना है। ये दोनों चीजों का बाइफर्केशन हो गया।
एक बात और अनुभव जी, आपकी बातों से बहुत सारी चीज़ें हैं कि खुद से प्यार करो, डिटैचमेंट थोड़ा रखो, आध्यात्म की तरफ जाओ, बहुत लोगों की बातों को दिल पे मत लगाओ, सेल्फ टॉक करो, खुद को वैल्यू करो, जितनी बातों से मैं समझ के पाई हूँ। लेकिन मैं आपसे एक आखिरी सवाल करना चाहती हूँ जो मुझे लगता है हर समस्या का मूल मंत्र है, मूल एक वजह है, खुश कैसे रहा जाए, वो क्या तरीका है? हर आदमी चाहता तो है खुश रहना, लेकिन उस तनाव को वो हावी कर चुका है। आपने कहा कैसे तनाव दूर होना है, लेकिन खुश हम रहें कैसे? अगर मैं कहूँ कि मुझे सिर्फ दो तरीके बता दीजिए कि आज मैं वो तरीके अपनाती हूँ, कल से मैं खुश रहना शुरू हो जाती हूँ, वो क्या करूँ?
सबसे पहले तो ना खुशी को इस दुनिया में ढूंढना बंद कर दो, कहीं नहीं मिलेगी, पैसे में नहीं मिलेगी, सुख सुविधाओं में नहीं मिलेगी। वो सिर्फ एक टेम्परेरी हाई होता है, प्लेजर होता है, डोपामिन रश होता है, खत्म हो जाएगा, फिर दुखी हो जाओगे, फिर कुछ और चाहोगे, और बड़ा चाहोगे, फिर वो मिलेगा, फिर दुखी हो जाओगे, फिर कुछ बड़ा चाहोगे, खोजते रहोगे, कभी खुशी नहीं मिल पाएगी। खुशी इंसान को सिर्फ अंदर मिलती है, बिना किसी कारण के मिलती है। जीवित होने का मतलब, रंगों में मौजूद होने का मतलब है खुशी।
कर्म कर पाने का मतलब, शरीर में ऊर्जा होने का मतलब है खुशी। खुशी is a state of existence, being alive, being active. खुशी चीजों में नहीं है, इस दुनिया की वस्तुओं में नहीं है, इस दुनिया की वस्तुओं में, लोगों में, सब में सिर्फ दुख है, मोह है, अटैचमेंट है। वो सुख दे रहे हैं, उसके बदले दो गुना दुख लेकर जाएंगे, ब्याज समेत लेकर जाएंगे। खुशी हमेशा अंदर अंतरात्मा में मिलेगी, शांति में मिलेगी, मन की शांति में मिलेगी। कर्म कर पा रहे हो उसके लिए खुश हो जाओ। जीवन में जो जो मिला है, एक तो ग्रेटिट्यूड प्रैक्टिस सबको करना चाहिए खुश महसूस करने के लिए। हर दिन सुबह उठते ही ये नहीं हो पाया, ये नहीं मिला, वो नहीं हो पाएगा, ये देना है, वो करना है, ये मत सोचो। सबसे पहले 10 मिनट सिर्फ ये सोचो क्या अच्छा चल रहा है। सुबह जिंदा सोकर उठा हूं, शरीर चल रहा है, आसपास जिंदा है मेरे अपने लोग, कुछ काम करने को है, जिम्मेदारियां निभाने को है, मैं उसके योग्य हूं, बहुत चीज़ें अच्छी हुई है, यहाँ पर आया हूं, आज भी सर पर छत है, रोटी मिल रही है। बहुत से ऐसे लोग हैं युद्ध प्रभावित क्षेत्रों में जो रोटी के लिए तरस रहे हैं, अपने बच्चों की जान के लिए भागते फिर रहे हैं, उस स्थिति में नहीं हूं। तो ग्रेटिट्यूड शो करें, उससे अंदर ही अंदर खुशी का एहसास होगा। फिर खुशी को अपने कर्मों में ढूंढें, अपने अंदर ढूंढें, मैं खुश हूं। खुशी को हमें ढूंढना ही नहीं है। सच ये है कि खुशी कहीं ढूंढने से मिलेगी ही नहीं, वो है, वो आपके अंदर मौजूद है। खुशी is your state of existence. और साथ ही कहूंगा कि हर इंसान दुखी भी होगा, खुश भी होगा। ऐसा नहीं कि हम परमानेंटली खुशी खुश जा रहे हैं, वो जीवन नहीं है, वो डेथ है। उतार चढ़ाव का नाम जीवन है। तो दुखी होना भी ठीक है, उसको भी नॉर्मलाइज करना पड़ेगा। मैं दुखी भी हो सकता हूं, मैं परेशान भी हो सकता हूं, मैं डिप्रेस्ड भी, टेम्परेरीली डिप्रेस्ड भी हो सकता हूं, लो भी फील कर सकता हूं, नॉर्मल है। उस चीज को इतना बड़ा ना बनाए कि मैं कैसे दुखी हो गया। दुखी होंगे तो फिर खुश हो जाएंगे, बुरा होगा अच्छा हो जाएगा,
यानी अनुभव जी से आपकी, आपकी अनुभव जी आपसे बातचीत करके एक बात तो बहुत क्लियर हो गई कि जिंदगी को आसान तरीके से जी, जितना कॉम्प्लेक्स करोगे उतना life आपको कॉम्प्लेक्स रिजल्ट देगी, कॉम्प्लेक्स रिजल्ट देगी।
सिंपल। उतना खराब होती जाएगी, कुछ देगी नहीं, कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्सिटी देगी।
तो यस, यानी कि be simple, be happy, enjoy your life और बहुत ज़्यादा सोचना नहीं है।
मुक्त होकर जियो यार, फ्री होकर जियो life.
Last tip,
लास्ट टिप ये है, life को हमेशा फ्री होकर जियो, मन को हल्का रखने को प्रायोरिटाइज करो। जो हो रहा है होता रहे, दुनिया भाड़ में जाए, मुझे जीना यार, मेरे को एक जीवन मिला यार, मैं इतना मतलब ही तो बन के जीऊंगा ना, या लोगों के लिए चीजों के लिए कुर्बान कर दूंगा खुद को। हमेशा खुश रहो, चैन से रहो
अपने खुद के बेस्ट फ्रेंड बन जाओ।
हमेशा।
अनुभव जी बहुत बहुत धन्यवाद बातचीत करने के लिए और इतनी वैल्यूएबल टिप्स देने के लिए।
Thank you, thank you so much.
तो ये टिप्स तो दी हैं अनुभव जी ने, लेकिन ज़रूरी है कि सिर्फ आप सुनिए नहीं बल्कि इसको मानिए भी और इसको अपनी life में जितना हो सके बस फुल ऑन तरीके से इम्प्लीमेंट कर लीजिए।
Follow कर प्लीज।
तो हमारे साथ जुड़ने के लिए डिजिटल प्लेटफॉर्म में बहुत बहुत धन्यवाद।